हेलो फ्रेंड आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी नास्ता तो हेल्दी आपको दिखी रहा होगा कि सारी चीजे बहुत ही अच्छी रखी हुई है और अगर हम हेल्दी बना रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसके टेस्ट में हम कोई कंप्रोमाइस करेंगे बिल्क तहीं यह 10 गंटे बेदट है तो यह बहुत ही अच्छे से गल गई आप इसे करेंगे चेक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से कट रही जाए है तो यह आधा कूप मूंग की ताल मैंने गला के रखी थी तीन घंटे और यह आधा कूप उडद की दाल है इसको भी आमने तीन काटा है मैंने दो मिर्ची काटके ले लिए और एक इंच का अधरा का टुकड़ा इसको काटके ले लिया मैंने यह लिया है लहसुन लहसुन की पत्यां है यह और थोड़ी सी लिए मैंने धनिया तो हम इसको पीस लेंगे यह पालक हम डालेंगे जार में और इसको बिना पानी डाले दिरे दिरे करके पूरा पीस लेंगे तो हम सारी पालक जर्म डाल देते हैं और पीसते हैं आप पालक को एक साथ मत डालिएगा नहीं तो पिसेगी नहीं तो आप थोड़ी थोड़ी करके डालते जाएं और पिसते जाएं इस तरह करके पूरी पिस भी जाएगी और आपको पानी की जरुरत भी नहीं पड़ेगी मैंने रख दिया है मिक्सी में जार को और हम इसको बहुत बारी पीस लेंगे पालक पीस गई है हमने इसमें पानी नहीं डाला तो अब हम इसमें डालेंगे यह मूंग की दाल डाल देंगे और हम इसी में पीश लेंगे इसमें पानी हमको बिल्कुल एड नहीं करना हमको इस पालक के ही पानी में पीशना है तो हम यह मूंग दाल पीश लेंगे इसमें मूंग दाल भी इसी में पिस गई है इसी पानी में हमने पानी बिल्कुल वेड नहीं किया आब हम डालेंगे इसमें उड़त दाल और इसको भी हम इसी में पिस लेंगे अध्रक यह सारी चीज़े जो हमने लेखी सभी से में हम डाल देंगे और मतर भी हम इसमें डाल देंगे और अब हम इसको फिर से पीस लेंगे धन्या भी में डाल दूंगी और अब हम इसको बिल्कुल बार एक पीस लेंगे यह बेटर बहुत अच्छा से पीस लिया मैंने और इसको मैंने दो मिनट तक पीसा है यह इसी में अच्छा से फूल गया है अब हम इसको डाल लेंगे एक बरतन में और यह थोड़ा सा गाड़ा हो गया है तो मैं इसमें आधा कप पानी मिलाओंगी और हमको थोड़ा सा यह पतला करना है क्योंकि हमको चिले बनाने हैं तो जब हम तवा में डालें तो अच्छे से फैल जाएं तो इसमें मैं थोड़ा सा आधा कप पानी एट कर लियां इसे नमक यह मैं टवाम कर दूंगी और ताल दूबक थोड़िसी क अ कि अधूब और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिए इसको मैंने पाइन डाल दिया है, थोड़ा सा हमको ऐसा ही चाहिए, जो हमारी तवा में अच्छे से फेल जाए अब मैं इसमें डालूँगी यह चिली है, इसको मैंने सेक लिया था तवे पे और इसको बड़ा-बड़ा कूट लिया है तो इसको मैं इसमें डाल दूँगी और मैंने लिया है एक पिंच मीठा सोडा इससे बहुत फ्लपी नास्ता बनता है बहुत ही सौप्ट बहुत ही अच्छा तो मैंने एक पिंच इसमें सोडा भी ले लिया है और यह जो मिर्ची है यह बहुत अच्छी दिखने में लगेगी और भी उसका स्वाद भी हलका सतीखती का अच्छा हैगा तो हम इसको इसमें मिक्स कर लेते हैं और अब हम करते हैं स्टफिंग की तयारी अगरै के लिए इसमें मैं एक छुटे चम्मच से तेल डाल डूंगी स्टेल 002 सूली ठाल के दाल डिया अब हम इसको फोड़ा सा शेखंगे इसका color change होने तर इसको ज्यादा नहीं सेखना है इसको एक से डेड़ मुनेट तक आप medium आज पर धीर धीरे सेख लिए इसका color change होते ही फिर हम इसमें डाल देंगे गाजर प्याज पर हमने थोड़ा सा सोटे कर दिया सारी प्याज अलग-अलग हो गई है इस ताइम पर हम इसमें डाल देंगे गाजर और इसमें डाल देंगे हम एक सिबना मिर्ची मैंने दो गाजर लिए है गाजर आप ज्यादा डालन दें गाजर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आत आप टेखने इसको हमको थोड़ा सा पेखना यहीनपपम के इसको हमको पकाना नहीं है ये तोड़ा सा- रंची रहता है तो अच्छा लगता है आप हम इसमें डाले मिर्च भिटास अि मियृ-N medicine आमाप अधि वे緁ट चल देया है ऐसको मिर्चत से न भिटे कि एक मि crashed ëो ग अब मैं इसमें डाल दूगी आधा मीबुकरस अधा कर देंगे यह बहुती अच्छा लगता है और मैंने इसमें टेल डाला है आप चाहें तो घी और बटर सी इसको चाहिए कर सकते हैं और इसमें अगर आपको मटर डालनी है तो आप इसमें मटर भी उबाल के आदा कप मटर नमस्कुर्टा डाल सकते हैं कि भस अम में कट दूगी गया यह ऐका सक्रंची हो गया है हम गया इसको बन कर देंगे और इसमें डाल दूगे मैं धन्या और मैं मिक्स कर दूँगी और इसको रख देंगे अलग पलेट में अगर इसकडाई में हम रखेंगे तो इसका पानी छूट जाएगा हमको पानी नहीं चाहिए इसमें तो हम इसको एक प्लेट में निकाल के अलग रख देंगे तो यह हमारी स्टफिंग त्यार हो गई यह बहुत ही कलरफुल दिख रही है और यह जो हम नास्ता बना रहे हैं बहुत ही अच्छा है बहुत ही टेस्टी बहुत ही तो यह आप देख सकते हैं कितनी कलरफुल बनके त्यार हुआ है अब हम इसको ठंड़ा करने के लिए रख दिने हमने पैन रख दिया है हम गई स्कॉन कर देंगे और पैन को करेंगे गरम और पैन को मैं अच्छे से ग्रीज कर दूंगी आप गी तेल बटर किसी से भी इसको ग्रीज कर सकते हैं पैन को गरम होने देंगे मैंने मेडियम फ्लेम में ही रखा है हम इसमें डाल देंगे वाइब तिल यह बहुत हेल्दी होता है और अच्छा भी लगता है तो हम इसमें साइड जाइड से और इसमें डाल देंगे अपना प्रिटा है और इसको हमें से घिर घिरे खिला देंगे ख्लेम को आप मीडिया में रखें और अब मैं इसको ढख दूँगी एक मिनट के लिए ख्लेम को लोटू मीडिया में रखना है अब मैं इसको चेक कर लूँगी एक मिनट हो गये हैं और यह एक तरफ से इसको अराम से दूसरी तरफ भी डाल दूँगी और हम इस तरफ से भी इसको एक मिनट तक पका लेंगे मुझे चार मिनट हो चुके हैं और मुझे एक चिला पकाने में चार मिनट का टाइम लगा तब यह अच्छे से पक पाया आप इसको अच्छे से उलट पलट के चार से पांच मिनट लगेगे मिडियम फ्लेम पे तो आप इसको अच्छे से पका लें और अब हम इसको निकाल लेंगे एक फ्लेट में और इसको हम कर देंगे फ calor तो आप भी ऐसे इसको फोल करें यह चब ठंडा हो जाएगा तो आप इसको fold करेंगे तो यह बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा यह fold भी नहीं होगा तो जाएगा तो और हमने इसमें जो डाला था तो ठंड के टाईम है तो त Docker लाती करते हैं इसलिया हम इसमें तृलल टाले थे और अब आप मिसको सारे इस अलट browser के तयार कर लेते हैं अब हमने तीन चीले बना के तयार कर लिये हैं यह मैंने तीन चीले बना लिये हैं अब हमने इसमें स्टफिंग के लिए यह तयार ही कर लिया था मसाला और हमने एक्स्ट्रा जो लिया है मैंने दो टमाटर इसके बीज निकाल दिये हैं दो टमाटर लिये हैं फिर मैंने लिया ह इसको थोड़ा सा मैंने प्याज लिया है अगर आपके पास ग्रीन प्याज नहीं है तो आप नॉर्मल प्याज को काट सकते हैं तो आदा प्याज ले लिए लंबी लंबी स्लाइस काटके थोड़ी सी धनिया लिया मैंने यह चीज है चीज को मैंने किस लिया है और यह है लेते हैं और इसे स्टफिन करेंगे हम। मैंने खोला। इसके एक पार्स में लाइने टामाटो डाला। अगर आप टामाटो अच्छा रखता मीठा टेस्ट आएगा। और ये खाने में बहुत ہी healthy और बहुत ही जाधा tasty बनता है, तो आप एक बार जरूर बनाए इसको, और इस में मैंने डाल दिया ये बेटर, आप इसको लंच में भी ले जा सकते हैं, आप आप ओफिस जा रहे हैं, इस्कूल जा रहे हैं, फिर आप भाने के टाइम फिरव यहाँ वहां पेी खाने के टाइम साथ में ऐसे ही लगा ले नहीं तो गीला हो जाएगा और मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा प्याज इसिक साथ में डाल दिया है टमाटर यह बहुत ही टेंस्टी और इस पर थोड़ा सा चीज डाल दी है धनिया अच्छे से डाल देंगे और हम इस पर डाल देंगे स्लाइस हम इस पर दो चीज स्लाइस डाल देंगे और इसको कर देंगे बंद इस पर थोड़ा सा हम अगर आप चाहें आपको ज़्यादा खाना है तो यह थोड़ा सा हम और डाल देंगे उपर से और इसको हम बंद कर देंगे इसी तरह में यह सारे चीले तयार कर लूँगी त आप इसको कोई घर पे आ रहा है तो आप ये चीले पहले से बना के रेडी कर लें और जैसी कोई आता है आप उसको फटा-फट से स्टफिंग बना के सर्व कर दें यह बहुत ही अच्छा लगता है है कि मैंने इसमें भी डाल दिया स्टफिंग फिर डाल दिया मैंने थोड़ा सा जुझ फ्रीन प्यास थोड़ी सी धनिया और विए टमाटर फोड़ी सी चीज़ डाल दी मैं इस पर डाल देंगे जीश-सलाइस और इसमें थोड़ा सा उपर से मैं और डाल दूँगी और इसको भी कर दिंगे बन मैं सारे इसी तरह तयार कर दूँगी मैंने सारे चिले ऐसी भरके तयार कर लिये हैं और इसको हम सौस के साथ हरी चटनी के साथ और अगर नहीं कुछ भी आपको चाहिए तो इसमें सौस हमने लगा दिया है तो कोई चीज भी डालने की ज़रूरत भी नहीं है यह बहुत ही टेस्टी लगेंगे तो आप भी मनाईए खाये यह बहुत हेल दी हैं बहुत ही टेस्टी हैं और अगर आपको अच्छे लगेंगे तो आप मेरा वीडियो आगे भी शेयर करिएगा आपने मेरा वीडियो देखा आपने मुझे अपना इतना टाइम दिया इसके लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्नवाद